है गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारा आपके चैनल पे At Mix में। आशा करता हूँ आप और आपके पेट्स हेल्दी होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम इसके बारे में बात करने वाले हैं कि अगर आपके पास नया पपी है, आप लेके आए हो या फिर लेने वाले हैं, या फिर अभी आपके पास ये पपी है और आप ये वीडियो देख रहे हैं, तो प्लीज़ लास्ट तक ज़रूर देखना, क्योंकि इसमें मैं बताने वाला हूँ कि बहुत सारे लोग क्या गलती करते हैं कि नया नया पपी लेके आते हैं, उसको तुरंत ही बाहर ले जाते हैं, घुमाने ले जाते हैं, वो काफ़ी खुश हो जाते हैं, उनको ऐसा लगता है कि मेरे पास पपी आया तो मैं तो काफ़ी ज़्यादा महंगा है पपी ले लिया तो इसको कुछ नहीं होगा, मैं इसको बाहर लेके जाता हूँ। बहुत सारे डॉग ब्रीडर क्या बोलते हैं कि हाँ पपी को कुछ नहीं होगा, हेल्दी होगा, ठीक होगा, बट ऐसा नहीं है। बहुत सारे जो है ऐसी बीमारी डॉग को हो सकती है जब तक आप सही आपको पता नहीं है कि सही में का डॉग को कब बाहर ले जाना चाहिए और कब उसको जो है अच्छे से वैक्सीनेशन करवाना चाहिए, कब डिवॉर्मिंग करवानी चाहिए। तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कब उसको सही तरीका है जब आप उसको जब आराम से बाहर ले जा सकते हैं। तो इस वीडियो को फुली दोस्तों लास्ट तक ज़रूर देखना, काफ़ी शॉर्ट वीडियो होने वाला है, ताकि आपको बहुत सारा नॉलेज मिले और आपका पपी हेल्दी और फिट रहे। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक से ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर से ऑन कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस बहुत सारे ऐसे पपी होते हैं जो बाहर ले जाते के बाद आपके डॉग को जो है पपीज़ को जो है डिस्टेम्पर हो जाता है, पार्वो वायरस हो जाता है, वो काफ़ी ज़्यादा खतरनाक होता है और भगवान ना करे किसी पपी को ऐसा वायरस हो जाए, क्योंकि ये थोड़े से जो नए नए ऑनर होते हैं गलती क्या कर देते हैं कि तुरंत ही जो है डॉग को या पपीज़ को जो है बाहर ले जाते हैं। पपीज़ को बाहर ले जाना मतलब क्या होता है कि बहुत सारे ऐसे जो वायरस होते हैं, कभी कभार यहाँ वहाँ कहीं डॉग के छींकने से या फिर डॉग के साथ रहने से या फिर आस पड़ोस में कोई डॉग हो उसके थ्रू हो गया, या फिर कभी घास में खेलने से, या फिर कभी कभार क्या होता है वो हवा में ऐसा फैलता है जिसके कारण आपके पपीज़ को वो सूंघता है तो आपके पपीज़ को जो है प्रॉब्लम हो जाती है। और नए नए पपी जो है होते यहाँ वहाँ सूंघते रहते तो उसके कारण उसको वायरस लगने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो इसके लिए आपके पपी के अंदर आपको एंटीबॉडी तैयार करनी होती है जिसके कारण वो वायरस से लड़ सके और आपका पपी हेल्दी और फिट रह सके। इसलिए बहुत सारे दोस्तों गाइस मैं आप सबको बताते रहता हूँ कि जब तक आपका पपी एटलीस्ट थर्टी डेज़ का नहीं होता तब तक आपको उसको बिल्कुल ही घर पर नहीं लेके आना है। एंटीबॉडी मतलब क्या होता है कि आपके जो मदर्स होती है उसके उसका मिल्क उसको मिलता है तो उसके कारण उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा शक्ति आती है जो जो वायरस से लड़ने में भी काफ़ी ज़्यादा मदद करती है। पर उसके साथ साथ जो है आपको उसको जो है वैक्सीनेशन प्रॉपरली कराना है। वैक्सीनेशन के बाद अगर आप उसको बाहर ले जाते हो तो काफ़ी सही सही होता है, तब तब आपके पप्पी को इतना खतरा नहीं होता। और इसके लिए आपके पपीज़ के जो है वैक्सीनेशन दिया जाता है जो कि सिक्स इन वन होता है, सेवन इन वन होता है और जो है नाइन इन वन होता है। उसके कारण आपके डॉग के अंदर काफ़ी अच्छा स्टेमिना आ जाता है। और जो रैबिस का होता है, मतलब आपका पपी किसी को काट लेता है या फिर वो रैबिस का आप बोल सकते हैं इंजेक्शन, वो भी आपको अलग से लगवाना पड़ता है। इसलिए ध्यान रखिएगा कि पप्पी जब भी आप लेके आते हैं डॉक्टर के पास जाके एक फ़ाइल ज़रूर से तैयार कर लीजिएगा, जिसके कारण आपको वो सारे वैक्सीनेशन का प्रॉपरली पता चलेगा कि कौन कौन से वैक्सीनेशन लग गए हैं और कौन कौन से डॉग को बाकी है। तो आप ये कहीं भी ले जा सकते हो, यानी कभी आप दूसरे डॉक्टर के पास शिफ्ट चेक शिफ्ट मत कर लेते हो, डॉक्टर बदल देते हो, तो भी आपको ये फाइल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगेगी। तो वैक्सीनेशन ज़रूर से कराना। वैक्सीनेशन जैसा हो जाता है तो डॉग को बोलना, जो डॉक्टर को है उनको बोलना है आपको कि जो है मेरे डॉग का वैक्सीनेशन कंप्लीट हो गया, अब इसकी डिवॉर्मिंग कब करनी है। डिवॉर्मिंग क्या होता है, डिवॉर्मिंग से आपके डॉग के जो स्टमक में कोई कीड़े होते हैं, पेट में जो कीड़े होते हैं वो मर जाते हैं, आपके डॉग का इम्यूनिटी शक्ति है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ती है और उसका स्टमक भी काफ़ी अच्छे से हेल्दी रहता है। तो आपको जो है डिवॉर्मिंग भी टाइम टू टाइम करवानी है। डिवॉर्मिंग आप दो ढाई महीने के बाद करवा सकते हैं। वेट के हिसाब से होता है, ऐसा नहीं कि दो गोली दे दी तीन गोली दे दी, या पपी हो तो लिक्विड फॉर्म में भी आपको देना पड़ता है। तो उसका वजन आप ज़रूर से चेक कीजिएगा और वज़न जैसे पपी आप लेके आते हो तब भी आपको वज़न उसका चेक करके जो आपकी फाइल होती है वहाँ पे लिखते रहना है, ताकि अगर आपका डॉग का वज़न धीरे धीरे कम होता जाएगा तो भी आपको पता चलेगा कि इसको कुछ प्रॉब्लम है, दिक्कत तो नहीं है। बहुत सारे लोग डॉग को जो है पपीज़ को पार्वो वायरस होता है, तो पार्वो वायरस में काफ़ी डॉग को जो वॉमिटिंग होती है, लूज मोशन होता है, ब्लडिंग होती है, बीमार होता है, तो ऐसे बहुत सारी दिक्कत आती है। और डिस्टेम्पर में भी आपके पपी को जो है बहुत सारी ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाती है। ऐसे बहुत सारे वायरस है जो डॉग को होते हैं, तो उसके लिए वैक्सीनेशन प्रॉपरली लगता है। वैक्सीनेशन लगाया होगा आप लगाते हो पपीज़ को तो बहुत ही बेनिफिट रहता है, आपका पपी हेल्दी और फिट रहता है। वैक्सीनेशन शुरुआती में आपको तीन चार लगते हैं, उसके बाद जो है ईयरली लगते हैं, यानी एक साल के बाद ही फिर आपको उसको वैक्सीनेशन करवाना होता है। तो वैक्सीनेशन आप ज़रूर से कराएं, डिवॉर्मिंग ज़रूर से कराएं और जितना हो सके उतना थर्टी डेज़ या थर्टी फाइव डेज़ का हो तब आप घर पे लेके आते हो तो बेस्ट रहेगा। कुछ भी खाने को मत दीजिएगा डॉग को ऐसा वैसा, जो मेरे नई आप वीडियो देख सकते हैं न्यू पप्पी को खा क्या क्या खाने को दो, वो आपको आई बटन में जाके मिल जाएगी। पप्पी की कैसे केयर करे वो भी आपको आई बटन में दे दूँगा। और जो गाइस जो मेरा सेकंड चैनल है एट Mix व्लॉग, उसके ऊपर भी मैं नई नई इंटरेस्टिंग वीडियो डालता रहता हूँ, तो आपने वो चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी ज़रूर कीजिएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आपको। तो आशा करता हूँ आप सबको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करना। तो मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thank you for watching.